Mukhyamantri Chiranjeevi yojana का नाम चेंज करके मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना कर दिया गया है। तो आपको बता दूं, यहाँ पे जो Mukhyamantri Chiranjeevi yojana को यहाँ पे जो स्वास्थ्य बीमा योजना है, इस योजना का जो नाम है बहुत बार चेंज हुआ। जब यहाँ पे पहली बार कांग्रेस सरकार इस योजना को लेके आई, इसके बाद यहाँ पे फिर से जो सत्ता परिवर्तन हुआ उसके अंदर बीजेपी सरकार आई, तो बीजेपी ने यहाँ पे जो भामाशाह कार्ड लेके आए थे, तो भामाशाह नाम की यहाँ पे एक चिरंजीवी जो चिरंजीवी टाइप एक योजना निकाली थी। और ठीक इसके बाद में फिर से कांग्रेस सरकार आई, फिर से यहाँ पे Mukhyamantri Chiranjeevi yojana इसका नाम कर दिया गया फाइनली। उसके बाद यहाँ पे अब फिलहाल फिर से सत्ता चेंज हुई और इसने अब कर दिया है मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना इसका नाम कर दिया है। दोस्तों आज दोस्तों इस वीडियो में यही देखेंगे कि मुख्यमंत्री आयु आयुष्मान आरोग्य योजना के लिए आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। आपको बताइए, जैसे Mukhyamantri Chiranjeevi yojana के अंदर हमें 850 रुपये कटा के जो यहाँ पे हम आवेदन करते थे, अप्लाई करते थे योजना के लिए, वैसे यहाँ पर अप्लाई आप कर सकते हैं। यदि आपके पास आयुष्मान कार्ड वो अलग है और ये यहाँ पे ये अलग होने वाला है। आपको बता दूं कि यहाँ पे जो एनएफएसए के अंदर है, एनएफएसए के अंदर जो भी रजिस्टर्ड परिवार है वो इसके अंदर रजिस्टर्ड ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। दोस्तों आपको मैं बताता हूँ किस तरीके से रजिस्ट्रेशन आपको करना पड़ता है। आपको सबसे पहले तो अपनी एसएसओ आईडी है, आपको एसएसओ आईडी से यहाँ पे अदर जो ऐप्स है उसके ऊपर जाना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको सर्च बार के अंदर सर्च करना है मुख्यमंत्री आयुष्मान जो है आयुष्मान आरोग्य योजना। इसी एप्लीकेशन को हमें ओपन कर लेना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आपका ये डैशबोर्ड है, ये ओपन हो जाता है Mukhyamantri Aayushman Aarogya yojana का। इसके अंदर देख सकते हैं सब कुछ चेंज है, बस इंटरफेस जैसे आप आयुष चिरंजीवी योजना का ओपन करते थे मुझे वैसा ही इंटरफेस यहाँ पे आपको देख सकते हैं, वैसा ही इंटरफेस मुझे यहाँ पे लग रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलते हैं। इसके अंदर देख सकते हैं पहला ट्रांजैक्शंस मैनेजमेंट सिस्टम है टीएमएस। उसके बाद में यहाँ पे सिटीजन की सर्विसें मिलती है, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं फॉर maa योजना। और आपको बताइए जो यहाँ पे Mukhyamantri Aayushman Aarogya yojana है, यही एक maa योजना भी है। माँ मुख्य माँ का मतलब होता है, माँ का फुल फॉर्म होता है मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना, एम जो है एम ए ए, आप समझ गए। इसका जो फुल फॉर्म होता है माँ का वो होता है मुख्यमंत्री आयुष्मान योजना। तो यही है इसका जो फुल फॉर्म है वो। इसके लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में सिटीजन सर्विस बता दी, सर्विस रिक्वेस्ट और डैशबोर्ड यहाँ पे जो है आर टी एस या फिर maa योजना।
तो माँ योजना एक बढ़िया यहाँ पे रखा है इन्होंने, माँ योजना सीधा यहाँ पे कर दिया है। उसके बाद में देख सकते हैं ऑर्गेन जो ट्रांसप्लांट है वो एप्लीकेशन यहाँ पे आपका दिखेगा, डॉक्टर डिटेल्स यहाँ पे आपकी दिखने वाली है। आपको रजिस्ट्रेशन करना है सिंपल सा, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर माँ योजना के ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। यहाँ पे फिलहाल जो है ऑप्शंस आपको जो Mukhyamantri Chiranjeevi yojana का डैशबोर्ड ही है वो यहाँ पे पेस्ट किया गया है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं Mukhyamantri Chiranjeevi yojana का डैशबोर्ड ही यहाँ पे आपका पेस्ट किया गया है, कोई और डैशबोर्ड यहाँ पे नहीं है। ये सिर्फ Mukhyamantri Chiranjeevi yojana का डैशबोर्ड है जो कि यहाँ पे शो कर रहा है। अभी तक ओनली इसका यहाँ पे बेस्ट इंटर, इंटरफेस है वो चेंज किया गया है, बाकी इंटरफेस सेम का सेम यहाँ पे रखा गया है। और क्योंकि सॉफ्टवेयर चेंज करने में भी काफ़ी टाइम लगता है, आने वाले समय के अंदर ये चेंज हो जाएगा, पूर्ण रूप से चेंज होगा। जैसे यहाँ पे हम सर्च करते हैं एक परिवार को, जैसे मैं सर्च करता हूँ, अब जैसे मैंने एक परिवार को आधार के, आधार से मैंने सर्च कर लिया। इसके बाद में थोड़ी बहुत डिटेल्स इसकी आ गई। यहाँ पे देख सकते हैं इसकी एक्सपायर है पॉलिसी, तो मैं यहाँ पे जनरेट, यहाँ पे जनरेट पॉलिसी या रिन्यूअल पॉलिसी के ऊपर क्लिक करूँगा। तो इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं कि मेंबर की ई साइन डिटेल्स यहाँ पे बताई आपको बतानी है। तो जिस मेंबर से आप ई साइन करना चाहते हैं उससे आपको ई साइन करना है। जैसे यहाँ पे मैं एक जो व्यक्ति को सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसके बाद में मुझे कैटेगरी है वो सेलेक्ट करनी है, तो मैं यहाँ पे कैटेगरी सेलेक्ट कर लूँगा। तो कैटेगरी के अंदर आ, बाकी सब कैटेगरी हाइड है। जैसे यहाँ पे ओ टी आर जो है पैड वाला, पैड वाला यहाँ पे होगा जो पैड करना चाहते हैं। इसके बाद में देख सकते हैं आपको जैसे इसे यहाँ पे इस साइड करना है, उससे पहले आपको ई साइन करना है। यहाँ पे देखिए स्क्रॉल करने के ई साइन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो ई साइन में आपकी ये सब घोषणा होगी। इसके अंदर बायोमेट्रिक और यहाँ पे जो ओ टी पी का ऑप्शन है, दो ऑप्शन है आपको यहाँ पे मिलते हैं। पहला बायोमेट्रिक है, पहला ओ टी पी, फिर बायोमेट्रिक ऑप्शन है। बायोमेट्रिक का कैप्चर करने के लिए बायोमेट्रिक के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में जो है आपका सेंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये रिक्वेस्ट आती है जो आपकी डिवाइस कनेक्टेड होगी सिस्टम के साथ, वहाँ पे रिक्वेस्ट आती है। ये आपके पास नहीं है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको यहाँ पे सिंपल सा ओटीपी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो ओटीपी जाएगी आपके रजिस्टर्ड नंबर पे, यदि नहीं होगा तो उसके बाद में जो नहीं होगा रजिस्टर्ड नंबर तो नहीं जाएगी, यदि होगा रजिस्टर्ड नंबर तो ओटीपी यहाँ पे चली जाएगी। इसके बाद में ओटीपी एंटर करनी है, वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करना है। और इसके बाद में दोस्तों जो प्रोसेस है, अगले जो यहाँ पे एक वीडियो बना रखा है मैंने, आई बटन के थ्रू आप क्लिक कीजिए। यहाँ पे आई बटन के अंदर अभी शो कर रहा होगा, उसी के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके अंदर प्रॉपर तरीका बताया कि chiranjeevi yojana के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करते हैं। वही सेम का प्रोसेस, सेम प्रोसेस रहने वाला है। आपको वैसे ही पेमेंट कटा लेना है। जैसे वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे तो पेमेंट डैशबोर्ड पे भेज देगा। आपको अपना जो आठ सौ पचास रुपये का जो आ, टोकन है वो जनरेट करना पड़ेगा किसी भी तरीके से। यहाँ पे डेबिट कार्ड हो गया या फिर यहाँ पे जो नेट बैंकिंग है, बहुत सारी है, यूपीआई है, ये आप करके यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद में जो आपकी पॉलिसी है वो डाउनलोड आप कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।